ऑलराइट गाइस, तो इस वीडियो में हम लोग रिएक्ट project का एक मॉड्यूल कवर करने वाले हैं और मैं आपको गाइस दिखाना चाह रहा हूँ कि चीज़ें किस तरीके से आप अपने project में कूल बना सकते हो। हम यहाँ पे एक छोटा सा मॉड्यूल कवर करेंगे पूरे वीडियो में। वीडियो थोड़ा सा लंबी होगी बट मैं आपको बस दिखाना चाह रहा हूँ कि आप छोटी छोटी चीज़ें इंप्रूव करके बहुत कमाल की चीज़ कर सकते हो खुद से। आपको कोई भी तीसरे पर्सन, चौथे पर्सन, पाँचवें पर्सन की कोई ज़रूरत नहीं। आप खुद से project बना रहे हो, काफ़ी मेहनत कर रहे हो, तो आप चीज़ों को कमाल तरीके से कर सकते हो। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग डेमो डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको चीज़ें सिखाते हैं। अब डेमो सबसे पहले मैं ओवरव्यू दे दूं कि ये project हम अभी डेवलप कर रहे हैं, काम कर रहे थे। Project आप लोग के लिए ये जल्दी से आ जाएगा, हफ्ते भर टाइम में आ जाएगा। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इस project को एक्सेस कर पाओगे। तो गाइज यहाँ पे हम आ गए अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और हम लोग यहाँ पे अपने रिएक्ट एप्लीकेशन को स्टार्ट कर दिया है और सिंपली हम आ जाते हैं एंड यहाँ पे हम लोग रिएक्ट एप्लीकेशन को एक्सेस कर लेते हैं। एंड एग्जैक्टली हमने एप्लीकेशन को एक्सेस कर लिया एंड हम आ जाते हैं प्रोफाइल मॉडल। तो हमने सबसे पहले लॉगिन कर करके मैं दिखाता हूँ आपको, ये लॉगिन पेज है एंड यहाँ पे हमने लॉगिन कर लिया है, ठीक है। हम यहाँ पे बहुत आसानी से लॉगिन कर पा रहे हैं, ठीक है। हमने लॉगिन कर लिया है एंड यहाँ पे हमारे पास एक प्रोफाइल की विंडो है। इस प्रोफाइल की विंडो से हम जो यूज़र लॉगिन है उसकी प्रोफाइल दिखा सकते हैं एंड बहुत आसानी से हम इसको दिखा पा रहे हैं। जो भी डिटेल है दिखा सकते हैं, जैसे हमारे पास नेम है, ईमेल है, जेंडर है, अबाउट है एंड इस यूज़र के पास कौन कौन से रोल इसको दिए गए हैं, ठीक है। ये यहाँ पे हम बहुत प्रॉपरली दिखा पा रहे हैं। साथ ही साथ में हम अपडेट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे अपडेट क्या करना चाह रहे हैं, हम उसकी सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट करना चाह रहे हैं। अब यहाँ मैंने अपने project में जो चीज़ें ली हैं वो यहाँ पे दिख रही हैं, बट आप जो भी लेना चाह रहे हो ले सकते हो, इसकी कोई लिमिट नहीं है। आप 100, 200, 500, 1, 2, 4 जितनी फील्ड्स लेना चाह रहे हो ले सकते हो, ठीक है। यूनिक चीज़ यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में बिल्ड करने वाली है प्रोफाइल अपडेट का पूरा सेक्शन, जिसमें क्या होगा कि हम लोग, मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअली हम लोग प्रीव्यू के साथ प्रोफाइल इमेज को कैसे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। प्रीव्यू के साथ मतलब यहाँ पे जैसे आप किसी दूसरे फोटो को चूज़ करोगे, लेट सपोज हमने यहाँ पे चूज़ कर लिया वाली फोटो, ओपन करेंगे तो आप देखोगे पहले प्रीव्यू दिख रहा है। चाहो तो आप इसको क्लियर भी कर सकते हो। प्रीव्यू वाला हम लोग पूरा इस वीडियो में बनाएंगे और मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ। जैसे मैंने ये सेलेक्ट किया और ओपन किया, सो आप देख सकते हो ये पहले प्रीव्यू दिख रहा है, then हम इसको सेव करेंगे तो आप देखोगे ये प्रोफाइल अपडेट हो जाएगी। I hope आपको समझ में आएगा। तो हम यहाँ पे ये पूरा बनाने वाले हैं preview, update profile picture with preview section, preview module. मतलब हम पहले प्रीव्यू दिखाएंगे then upload करेंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो बहुत कूल लगता है ये, जैसे पहले वो देख पाए कि हमारी प्रोफाइल पिक्चर एक्चुअली दिखेगी कैसे। तो हमने जैसे सपोज ये चूज़ कर लिया तो आप देख सकते हो बिल्कुल कि हमारी प्रोफाइल पिक्चर कैसे दिखेगी। Then हम क्या कर पाएंगे, उसको सेव कर पाएंगे, ठीक है। ये देखिए आपकी प्रोफाइल पिक्चर अपलोड होने के बाद इस तरह से दिखेगी पूरा प्रीव्यू। इवन ये प्रीव्यू आप अपने हिसाब से डिजाइन कर सकते हो, ठीक है। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबी होने वाली, बट आप कमाल की बहुत सारी चीज़ें सीखने, सीखने को मिलेगी। इवन आप रिएक्ट से कर रहे हो, एंगुलर से कर रहे हो, बट पूरा पूरा कॉन्सेप्ट, पूरा पूरा कॉन्सेप्ट सेम रहने वाला है, ठीक है। तो हम यहाँ चूज करेंगे तो पहले प्रीव्यू दिखेगा। अभी ये डेटाबेस में सेव नहीं हुई है तो ये प्रीव्यू दिख रहा है। उसके बाद आप यहाँ पे सिंपली सेव चेंजेस पे क्लिक करोगे, वो बैकएंड में सेव हो जाएगी ये वाली फोटो। एंड then हमारी ये देखिए यहाँ पे अपलोड हो गए। तो गाइस हम लोग क्या करने वाले इस वीडियो में ये तो हमने समझ लिया। अब बहुत सारे लोग गाइस कमेंट करेंगे कि सर इसका पूरा project कहाँ पे मिलेगा। तो गाइस जल्द ही मैं ये पूरा कोर्स लाने वाला हूँ, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप मिल जाएगा, वेबसाइट पे जा करके आप एक्सेस कर लीजिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि हम लोग बैकएंड इसका ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, इलेक्ट्रॉनिक स्टोर, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो बैक बैकएंड बना चुके हैं और हम लोग बस इसका फ्रंट एंड पे काम कर रहे हैं, तो वो भी जल्दी से कोर्स आने वाला है, तो बने रहिए हमारे साथ, पूरा कंप्लीट कोर्स है। आई होप क्लियर होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हुए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाता हूँ कि कैसे हम लोग इमेज अपडेट बनाएंगे विद प्रीव्यू मॉडल। ओके, अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे बनाते हैं अपडेट इमेज का। हम चाहते हैं यार कि हम अपडेट पे क्लिक करें और जैसे हम लोग नेम एंड पासवर्ड, अबाउट या जो भी चीज़ें जितने भी रिक्वायर्ड फील्ड्स हैं उसको हम यहाँ पे चेंज करें और सेव चेंजेस पे क्लिक करें और हमारा अपडेट हो जाए। लेकिन साथ ही साथ में हम यहाँ पे इमेज का भी ऑप्शन देना चाह रहे हैं और हम चाह रहे हैं इमेज यहाँ पे पहले प्रीव्यू हो, देन जब हम सेव चेंजेस करें तब हमारी इमेज डेटाबेस में जाके सेव हो या हमारे बैकएंड में जाके सेव हो, ठीक है। एंड वो सब चीज़ ठीक है, बाकी सारी चीज़ें सेव हो जाएंगी। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में, ये चीज़ कंप्लीट करते हैं एंड बहुत हम लोग ब्यूटीफुल चीज़ बनाने वाले हैं इस वीडियो में, तो आप परेशान एकदम मत होइए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग हम लोग आते हैं अपने कोड के अंदर एंड यहाँ पे हाँ, थोड़ा सा एक्चुअली हमें काम करना है, सारी चीज़ पहले बंद कर देते हैं। एंड यहाँ पे <clears throat> हम लोग को काम करना है अपने प्रोफाइल में, जो कि हमारे पेजेस के अंदर, यहाँ पे यूज़र्स के अंदर। चलो भाई, अब यहाँ पे काम करना है तो सबसे पहले तो हमें व्यू बनाना होगा, लेकिन उससे पहले मैं कुछ बताऊँ बता रहा हूँ, वो चीज़ आप करिएगा। हम लोग जो चीज़ें यूज़फुल नहीं है या अभी जो हम लोग नहीं यूज़ करेंगे उसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कर देंगे मिनिमाइज़। जैसे ये शो हैंड हैंडल शो मॉडल है ना, इसको हम लोग मिनिमाइज़ कर देंगे, यूज़ इफेक्ट को मिनिमाइज़ कर देंगे and get user data from the server ये भी मिनिमाइज़ कर देंगे, कॉन्स्ट अपडेट फील्ड हैंडलर ये भी हम लोग मिनिमाइज़ कर देंगे, अपडेट यूज़र डेटा ठीक है, ये भी अभी थोड़ी देर के लिए मिनिमाइज़ कर देंगे। एंड हमारे पास अपडेट व्यू मॉडल है, ये बेसिकली हमारा मॉडल है, ठीक है, तो इसको रहने देते क्योंकि हमें इसी के अंदर काम करना है। एंड साथ ही साथ में हम ये अपना मेन भी मिनिमाइज़ कर देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास सिर्फ यही वाला फॉर्म ओपन है जिस पे हम लोग काम करेंगे, ये एक्चुअली हमारा फॉर्म है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने मॉडल में जहाँ पे हम लोग अपडेट कर रहे हैं उस जगह पे हम लोग बना लेते हैं फील्ड। कहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, दिखाता हूँ भाई, दिखाता हूँ, दिखाता हूँ। हम लोग बना लेंगे फील्ड। तो आ जाते हैं यहाँ पे एंड मैं यहाँ पे बात करूँ नेम के ऊपर ही मैं यहाँ पे एक, एक और रो बनाऊँगा प्रोफाइल इमेज के लिए। आ जाते हैं भाई, नेम कहाँ है हमारा, अपडेट व्यू मॉडल है। आप देखो यहाँ पे टेबल थी, टेबल के अंदर टीडी था, table body, table body and then T R था। तो इस टी आर के ऊपर यहाँ पे हम एक टी आर और लगा देंगे, not T D, T R, and then हम टी डी लगाएंगे एंड इसके अंदर लिखेंगे प्रोफाइल प्रोफाइल इमेज, ठीक है, सेव करेंगे एंड चलेंगे, देखेंगे ये रहा प्रोफाइल इमेज आ चुका है। अब इसके अंदर हमें फील्ड बनानी है, तो इसी के जस्ट पैरेलल में हम लोग एक बनाएंगे फॉर्म डॉट कंट्रोल एंड यहाँ टाइप हम यूज़ कर सकते हैं फाइल का। इससे क्या होगा भाई, इससे देखो कमाल की चीज़ होगी कि यहाँ पे एक आ जाएगा फील्ड। यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, फाइल को चूज़ कर सकते हैं। वाह, चलो भाई ये तो बढ़िया हो गई। क्या हम यहाँ पे प्लेस प्लेस होल्डर यूज़ कर सकते हैं? लेट्स सी, यहाँ पे यूज़ करते हैं हम लोग सेलेक्ट फाइल, देखते हैं भाई। एंड आई डोंट थिंक हमें कोई प्लेस होल्डर देखने के लिए मिल रहा है, तो हम लोग यहाँ पे प्लेस होल्डर नहीं यूज़ करेंगे। मैं बताता हूँ क्यों, क्योंकि यार प्लेस होल्डर देखने को नहीं मिल रहा है, तो हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेंगे एक ऐसे ही टेक्स्ट, या टेक्स्ट हम लोग स्मॉल में यूज़ कर लेंगे, या पी यूज़ कर लो। यहाँ पे लिखेंगे select select square size square size size sorry size picture for better UI, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक टेक्स्ट भी दे दिया एंड इसको फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, इस पर क्लास लगा के एडजस्ट कर सकते हैं। ये सिंपल सी इन्फॉर्मेशन, बस मार्जिन टॉप हमने थ्री दे दिया एंड यहाँ पे हम लोग यूज़ कर सकते हैं टेक्स्ट म्यूटेड, हल्का सा ये ब्राउनिश टाइप करेगा इस तरह से। और मार्जिन ज़्यादा हो गया तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, टू कर दे, तो देखो यहाँ पे ये देखिए हल्का सा, तो यहाँ पे आ रहा है select square size picture for the better UI. चलो भाई ये चीज़ हो गई। अब बात करते हैं प्रीव्यू कैसे दिखाएंगे। हम लोग चाहते हैं कि हम लोग इस पर क्लिक करें एंड जो भी इमेज सेलेक्ट करें उसका प्रीव्यू पहले दिखे देन अपडेट हो। एक तरीका ये है, एक तरीका हम डायरेक्टली बिना प्रीव्यू दिखाए हम लोग अपडेट कर सकते हैं, बट प्रीव्यू दिखाएंगे कि उसको कैसे इमेज दिखेगी, ठीक है। तो image preview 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 दिखाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसी टीडी के अंदर यहाँ पे एक इमेज बनाएंगे। ये प्लेस होल्डर है, दैट मीन्स ये प्रीव्यू के लिए मैं, आप चाहो तो यहाँ कमेंट लिख दीजिए, ठीक है, इमेज टैग फॉर प्रीव्यू, बिल्कुल सही। एंड बिल्कुल ये कंपोनेंट आप अलग ही बना सकते थे, कोई ज़रूरी नहीं कि आप इसी के अंदर बनाओ, बट ये थोड़ा सिंपल तरीका है, ठीक है। यहाँ पे हम ये प्रीव्यू के लिए, तो हम लोग यहाँ पे सिंपली ए इमेज टैग है। अब इसके एसआरसी में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग डायनेमिक वैल्यू चेंज करेंगे। अब आप बस देखते जाइए, ठीक है। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे एक वेरिएबल यूज़ करेंगे, कोई भी वेरिएबल आप यूज़ यूज़ कर सकते हो। जैसे हम यहाँ पे सपोज हमने वेरिएबल का नाम ले लिया डायनेमिक या place holder URL, place holder URL, ये एक यूआरएल हम लोग बनाएंगे एंड इस ये वेरिएबल होगा, एक वेरिएबल होगा, ठीक है। या फिर हम एक ऑब्जेक्ट ही बना लेते हैं क्योंकि हमें इमेज से रिलेटेड दो चीज़ चाहिए होंगी। तो हम यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बना लेंगे image dot image dot place holder, ठीक है। प्लेस होल्डर के अंदर हम डायनेमिक यूआरएल डालेंगे एंड इमेज, अच्छा इमेज का आई स्मॉल कर दें, ये ये अभी स्टेट हम लोग बनाएंगे। तो इमेज के अंदर प्लेस होल्डर के अनुसार डेटा हमें दिखेगा, ठीक है। चलो भाई, तो हम लोग बना लेते हैं ये वेरिएबल, ऊपर चलते हैं एंड इमेज नाम से एक स्टेट बनानी पड़ेगी हमें, यहाँ पे आ जाते हैं एंड बिल्कुल हम यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। State to handle image, perfect. And then हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग कॉन्स्ट Const image set image and जो स्टेट बनाएंगे हम यूज स्टेट का हेल्प लेंगे। एंड ये ऑब्जेक्ट हुआ जिसके अंदर हम एक तो प्लेस होल्डर डालेंगे डालेंगे and by default place holder में हम लोग डाल देंगे एक कोई डिफ़ॉल्ट इमेज, कोई भी डिफ़ॉल्ट इमेज। तो हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं, हम लोग इंपोर्ट करेंगे एक default image is equal to या फ्रॉम एंड चलेंगे बैक, एक डायरेक्टरी और बैक चलेंगे और हमें मिल जाएगा यहाँ पे एसेट्स एंड इसके अंदर हमें कुछ फोटोज़ मिल जाएंगे। तो हम यूज़ करेंगे default underscore profile dot J P G है क्या? हाँ बिल्कुल सही। तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे default underscore profile dot J P G, perfect. तो इस इमेज, इस प्लेस होल्डर की डिफ़ॉल्ट वैल्यू ये डिफ़ॉल्ट इमेज होगी। That means जब हम लोगों ने image dot place holder use किया तो उस समय में ये डिफ़ॉल्ट इमेज देख, देखने को मिलेगी। तो हम यहाँ पे डाल देंगे डिफ़ॉल्ट इमेज, ठीक है। तो इस केस में हमें डिफ़ॉल्ट इमेज देखने को मिलेगी क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे जब हम लोगों ने प्रीव्यू के लिए इमेज बनाया उसके एसआरसी में हम लोगों ने इमेज के अंदर प्लेस होल्डर एसआरसी यूज़ किया है। इसका मतलब कि हमें स्टार्टिंग में डिफ़ॉल्ट इमेज देखने को मिलेगी। एक बार हम लोग आते हैं देखते हैं, ये देखिए इतनी बड़ी सी इमेज देखने को मिल रही है। तो आपको कुछ भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं यार। इसको छोटा कर देते हैं हाइट विड्थ, तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे हाइट, हाइट में रख देते हैं 200 एंड विड्थ में भी हम लोग थोड़ी देर के लिए 200 रख देते हैं। अपडेट करिए, देखिए कुछ ऐसा इमेज देखने को मिलेगी। तो अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं। बाकी हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लास से थोड़ा सा और यहाँ पे हम लोग यूज़ कर सकते हैं क्लास, या हम लोग इसको सेंटर भी कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम लोग इसको कंटेनर के अंदर डाल देते हैं। कंटेनर एक शॉर्टकट तरीका है सेंटर पे करने का, एंड कंटेनर पे यूज़ कर लेंगे हम लोग टेक्स्ट सेंटर। तो यहाँ पे आ जाते हैं class name and text dash centre, save कर दें। ये देखिए सेंटर पे आ गई। एंड हल्का सा कंटेनर पे हम यहाँ पे मार्जिन बॉटम 3 देंगे, तो कुछ ऐसा हमें इमेज देखने को मिलेगा। अच्छा है, प्रीव्यू इमेज है, बट हम लोग जब चूज़ करें तो ये चीज़ चेंज भी तो बात आई समझ में, ये चीज़ चेंज भी तो इसको कैसे करेंगे, तो चूज़ करेंगे ये चीज़ चेंज हो, उससे पहले हम लोग क्या करते हैं यार, एक्चुअल फाइल को स्टोर करने के लिए यहाँ पे हम लोग एक वेरिएबल और बनाएंगे, ठीक है। प्लेस होल्डर के बगल में यहाँ इमेज डॉट फाइल, और बाय डिफॉल्ट इसमें नल रख देते हैं क्योंकि इसमें एक्चुअल फाइल स्टोर होगी, ठीक है। चलो भाई, अब क्या होगा, जैसे ही हम चेंज करेंगे अपने फाइल को, तो हम यहाँ पे इवेंट यूज़ करेंगे ऑन क्लिक, जैसे हम नहीं ऑन क्लिक नहीं ऑन चेंज, जैसे आप कुछ सेलेक्ट करोगे तो ये चेंज होगा, ठीक है, चेंज होगा। और हम यहाँ पे हैंडल प्रोफाइल इमेज चेंज फंक्शन नामक एक फंक्शन कॉल करेंगे। तो इसको कॉपी कर लेते हैं and let's create one function, ठीक है। तो इतने सारे फंक्शन आप कहीं बना दिए, हम यहाँ पे बनाते हैं लास्ट में function for function for image change, इमेज चेंज, ठीक है। कमेंट जरूर लिखिए, कभी कभी मैं भूल जाता हूँ बट लिखना ज़रूरी है। कॉन्स्ट फंक्शन बन गया एंड then आपको इवेंट मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको फाइल कैसे मिलेगी, फाइल आपको मिलेगी एक्चुअल, जो आपकी एक्चुअल फाइल है वो मिलेगी, या लोकल फाइल नाम इसका देते हैं लोकल फाइल, क्योंकि एक वेरिएबल ऑलरेडी हम लोग ने ऊपर बना रखा है। फाइल मिलेगी आपको यहाँ से event dot target dot files, कई सारी फाइल्स हैं और पहली फाइल चाहिए तो ज़ीरो, यहाँ से आपको लोकल फाइल मिल जाएगी। अब जब लोकल फाइल मिल जाएगी तो हम लोग इस पर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। बात समझ में, हम लोग इस पर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात है कि गाइस हम लोग ऑपरेशन परफॉर्म कैसे करेंगे, फाइल तो हमें मिल गई, वेरिएबल लेने की जरूरत नहीं, हम डायरेक्टली इसको एक्सेस कर लेंगे, ठीक है। तो आप कमेंट कर दें, मैंने बता दिया बस। एक बार मैं यहाँ पे लॉग करने जा रहा हूँ, कंसोल डॉट लॉग, एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। Event dot, event dot target dot files and zeroth file में प्रिंट करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। कंसोल ओपन कर लेते हैं अपना, ओके आ जाते हैं यहाँ पे। तो मैं चेंज करने जा रहा हूँ, सपोज मैंने ये चूज़ किया, ये देखिए पूरी पूरी फाइल मिल गई। तो आप यहाँ पे टाइप वगैरह भी चेक कर सकते हो, ठीक है, इसके साइज चेक कर सकते हो, इवन इसका टाइप चेक कर सकते हो कि अगर आपको सिर्फ इमेज जेपीजी और पीएनजी अलाउ करना है तो आप image slash J P E G and आप जैसे कोई पीएनजी फाइल आपने चूज़ करी तो आपका मिलेगा देखो इमेज स्लैश पीएनजी। तो आप यहाँ पे लगा सकते हो if event dot target dot files के जीरोथ जो वैल्यू है उस पर उस ऑब्जेक्ट के अंदर हमारे पास एक टाइप नाम से प्रॉपर्टी है और उसकी टाइप अगर बराबर होती है image dash P N G, image dash P N G या फिर event dot target dot files की जीरोथ वैल्यू उसका टाइप बराबर होता है image slash J P E G से, तभी हम इसको अलाउ करेंगे, ठीक है, तभी हम इसको क्या करेंगे, अलाउ करेंगे। तो हमें यहाँ पे प्रीव्यू दिखाना है, ठीक है, अभी हम प्रीव्यू पे काम कर रहे हैं, प्रीव्यू शो करना है। अदरवाइज हमें यहाँ पे सिंपल एल्स में हमें सिंपल एल्स में हमें सिंपल और मैसेज दे देना है। तो हम टोस्ट यूज़ करेंगे, toast, toast dot error and यहाँ पे लिख देंगे invalid, invalid file, perfect. And साथ ही साथ में हमें मेक श्योर कि अगर जब इनवैलिड फाइल हो तो हम यहाँ पे इमेज के अंदर जो फाइल है उसको नल ही रखें, गलती से भी वो ना जाए। इससे फ़ायदा ये होगा कि अगर आप बाई चांस अगर आप कोई फाइल और चूज़ कर लेते हो पीडीएफ, तो आपको यहाँ पे इनवैलिड फाइल मिल जाएगा एंड प्रीव्यू नहीं दिखेगा। वाह, कमाल की चीज़ तो है। अगर आप जेपीजी पीएनजी यूज़ करते हो तो कोई दिक्कत नहीं, प्रीव्यू होना चाहिए। एंड अगर आप कोई जेपीजी फाइल चूज़ करते हो तब भी ठीक है, प्रीव्यू होना चाहिए, इसका टाइप JPEG है। ये देखिए ये कंडीशन तो हमारी मैच हो गई, लेकिन प्रीव्यू दिखाएंगे कैसे, how, how do we show the preview, कैसे हम प्रीव्यू शो करेंगे, उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे फाइल रीडर। देखिए कैसे हम लोग, हम लोग यहाँ पे एक बनाएंगे variable const reader and new file reader, ठीक है, रीडर, और हम लोग फाइल को रीड करेंगे एज अ डेटा यूआरएल, ठीक है, जिससे कि डायरेक्टली डेटा यूआरएल को हम लोग सेट कर सकें एसआरसी में। तो रीड करने के लिए सिंपली हम लिखेंगे रीडर डॉट रीड, देखो भाई आ रहा है क्या, read as a data URL, और हम अपनी फाइल पास कर देंगे event dot target dot files, ठीक है, अपनी फाइल पास कर देंगे। तो ये, ये रीडर क्या करेगा, इस फाइल को रीड कर लेगा as a data URL. Data URL का फ़ायदा यही है कि हम लोग डायरेक्टली फाइल के अंदर एसआरसी में वो वैल्यू सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब जब हमारे पास इस रीडर के पास आ गया तो हम लोग को ऑब्वियसली बात है इस रीडर से वैल्यू निकाल करके एसआरसी में सेट करने, कर देना चाहिए। तो कैसे निकालेंगे, ठीक है, देखिए हम लोग रीडर पे लगा देंगे, जैसे रीडर ऑन लोड होगा, ठीक है, तो यहाँ पे एक फंक्शन चल जाएगा इवेंट या ई या कोई भी रिजल्ट ले लो, आर ले लो, ठीक है, ये फंक्शन चल जाएगा जैसे लोड होगा डेटा रीडर में, और हम इसके अंदर इमेज के अंदर जो प्लेस होल्डर है उसकी वैल्यू चेंज करेंगे। तो कैसे चेंज करेंगे, देखिए हम लोग कल लिखेंगे सेट इमेज, और हम जो ऑब्जेक्ट यहाँ पास करेंगे उसमें दो चीज़ पास करेंगे, तो प्लेस होल्डर, और प्लेस होल्डर में पास करेंगे हम लोग R dot target dot result. तो ये एक्चुअल वैल्यू है, ठीक है, एक्चुअल वैल्यू अगर चाहो तो प्रिंट कर दो, अभी मैं इसको प्रिंट करके भी दिखा दूंगा आपको एक्चुअल वैल्यू को, कि एक्चुअल वैल्यू एक्चुअली प्रिंट क्या होगी, जो डेटा में जाएगी इमेज के एसआरसी में जाएगी तो दिखेगा। अब ये प्लेस होल्डर ही हमने इमेज के एसआरसी में यूज़ कर रखा है, तो ये एक्चुअली प्लेस होल्डर में जाएगा तो इमेज के हिसाब से चेंज हो जाएगी। वाह, लेकिन साथ ही साथ में प्रीव्यू दिख गया, हो सकता है सेव बटन पे क्लिक करें तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे, हम लोग यहाँ पे कुछ ज़्यादा नहीं करेंगे, सिंपली इमेज के अंदर जो फाइल है हम simply event dot target dot files exactly, तो हमें अपलोड ये वाली चीज़ करनी है, ठीक है, ये फाइल अपलोड करना, ये सिर्फ प्रीव्यू के लिए। एंड I think काम हो चुका। बाकी आप जैसे प्रीव्यू दिखे तो आप यहाँ पे दोनों चीज़ प्रिंट कर लो कि एक्चुअली क्या आ रहा है वैल्यू। तो हम लिखेंगे लॉग, लॉग में हम प्रिंट करने जा रहे हैं एक तो R dot target dot result and साथ ही साथ में कंसोल डॉट लॉग, यहाँ पे वैल्यू तो इवेंट डॉट फाइल्स तो समझ ही गए हो गया, तो उसको प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं। एंड I think हो गया काम, ठीक है। बस अब क्या होगा कि ये रीडर हमारी फाइल को as a data, as a data URL read कर लेगा, और ऑन लोड मेथड के कॉल होने पे हम लोगों ने उस डेटा को रीड कर लिया और अपने प्लेस होल्डर में सेट कर दिया। इससे फ़ायदा क्या है कि हमने इस प्लेस होल्डर को यूज़ कर रखा है अपने इमेज में, ये देखिए। तो होगा फ़ायदा ये कि जब इसकी वैल्यू चेंज होगी तो ये अपने आप से री रेंडर हो जाएगा कंपोनेंट, ठीक है। कि ऑब्वियसली बात हमको हमको रिएक्ट की प्रॉपर्टी पता है। आके एक बार ट्राई करते हैं हम लोग, ठीक है। हम लोग यहाँ आते हैं एंड चूज़ करते हैं दूसरी चीज़। आप देखो, ये देखिए, ठीक है, ये एक्चुअली हमारा डेटा है जो रीडर हमें रीड करके दे रहा है। इस डेटा को हम डायरेक्टली इमेज टैग के एसआरसी में चेंज कर अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। सो आप देखो प्रीव्यू बहुत परफेक्ट प्रीव्यू दिख रहा है, ठीक है। आई थिंक कमाल की चीज़ है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो पीएनजी भी हम लोग एक दो देख लेते हैं, वाह, ठीक है। बट ये थोड़ा स्ट्रेच्ड आ रहा है, इस चीज़ को हम लोग फिक्स करेंगे। पिछली बार भी हम लोगों ने फिक्स किया था, ये देखिए स्ट्रेच हो जा रही फोटो। तो इस चीज़ को फिक्स करने के लिए एग्जैक्टली हम यहाँ पे यूज़ करेंगे स्टाइल, स्टाइल, और हम लोगों ने ऑब्जेक्ट फिट नाम से एक प्रॉपर्टी देखी थी। ऑब्जेक्ट आएंगे, object fit, and object fit में हम लोग दो वैल्यू पास कर सकते हैं। एक तो कवर, कवर से फ़ायदा ये होगा कि आप देख सकते हो, और एक तो कंटेन। कवर में क्या होगा, पूरा हाइट विड्थ कवर्ड रहेगा, इमेज क्रॉप हो जाएगी, बाहर निकल जाएगी। कंटेन में क्या है कि आप देखोगे तो कंटेन में पूरे हाइट विड्थ पे इमेज कंटेन होगी, भले छोटी होगी चाहे बड़ी होगी, तो जगह छूट जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे कवर यूज़ करेंगे, क्रॉप हो जाती इमेज, बट हम इमेज को कुछ ऐसा दिखाएंगे। बड़ी इमेज है कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। जैसे सपोज आपने ये इमेज चूज़ कर लिया तो ये इमेज को हम ऐसे दिखाएंगे, ठीक है। या सपोज आपने ये इमेज चूज़ कर लिया तो इस इमेज को हम ऐसा दिखाएंगे, या सपोज आपने ये इमेज चूज़ कर लिया तो इस इमेज को हम लोग ऐसे दिखाएंगे, ठीक है। तो प्रीव्यू एकदम परफेक्टली हो रहा है। हो सकता है कि आपको इस चीज़ को क्लियर करना हो तो हमारे पास एक क्लियर बटन भी तो होनी चाहिए, क्लियर बटन भी होनी चाहिए। तो क्लियर बटन हम लोग क्या करते हैं, लास्ट में बनाते हैं। तो प्रीव्यू हमारा हो गया भाई, प्रीव्यू हो चुका, ठीक है। तो एक बार मैं आपको, तो हम लोग ने प्रीव्यू बना दिया भाई, तगड़ा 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 प्रीव्यू। चलो भाई डाउनलोड्स में चलते हैं एंड ये देखिए परफेक्ट, वाह, ठीक है। तो हम लोग ने प्रीव्यू बना लिया। अब हम लोग क्या करते हैं यार, हम लोग हम लोग हम चाहते हैं कि प्रीव्यू है, फाइल में डेटा एक्चुअली आ ही रहा है, तो हम लोग जैसे सेव करें तो हम लोग इस फाइल को भी सेव कर पाएँ। तो हमें यहाँ पे स्वैगर यूआई यूज़ करना पड़ेगा डॉक्यूमेंटेशन को चेक करने के लिए। तो हम यूज़ करेंगे लोकल होस्ट। देखते हैं कौन सा हम लोग को यू आर एल यूज़ करना है। हाँ, लॉगिन पे क्यों जा रहे हैं भाई हम लोग, स्वैगर यूआई पे चलते हैं बिल्कुल। एंड यूज़र्स में हमने इमेज के लिए बनाए थे दो चीज़, दो यू आर एल। एक तो सर्व करने के लिए, सर्व करने का हम लोग ऑलरेडी इमेज यूज़ कर रहे हैं। देखिए पोस्ट पे हमें user slash image and user की आईडी एंड साथ ही साथ में हमें डेटा पास करना है, तो हम लोग एग्जैक्टली यही यूज़ करेंगे। देखिए भाई कैसे यूज़ करना है, बहुत सिंपल सा तरीका है। हम लोग आएंगे सर्विस में, यूज़र सर्विस के अंदर, एंड यहाँ हम लोग बना देंगे एक मेथड, ठीक है, अपडेट यूज़र प्रोफाइल पिक्चर, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। एंड हम लोग कर देंगे यहाँ export const update user profile picture, ठीक है। एंड दो चीज़ लेंगे, देखो हमें एक तो मल्टीमीडिया में पास करना है यूज़र की इमेज, ये वेरिएबल यूज़ करना है एज अ की, वैल्यू में हमारी इमेज आएगी, एंड साथ साथ हमें यूज़र आईडी भी पास करनी है। तो हम यहाँ पे दोनों चीज़ लेंगे, एक तो हम ले लेंगे फाइल, दूसरी चीज़ हम लोग ले लेंगे यूज़र की आईडी, ठीक है, परफेक्ट। और हम यहाँ पे रिटर्न करेंगे प्राइवेट axios यूज़ करेंगे, डॉट पोस्ट मेथड यूज़ करेंगे। आप देखो पोस्ट मेथड यूज़ हुआ है, ये देखिए। एंड then हम लोग यहाँ यूआरएल के बाद हम लोग को यहाँ डेटा पास करना है, बट डेटा किस फॉर्मेट में पास करेंगे, जेसन के फॉर्मेट में नहीं, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें बनानी, बनानी पड़ेगी यहाँ पे डेटा, ठीक है। तो यूआरएल तो हमें पता है कि हमारा है slash user slash image and slash के बाद बैकटिक के अंदर है हम लोग, तो ऑलरेडी हम लोग ऐसा लिख सकते हैं यूज़र की आईडी, ठीक है। ये चीज़ तो हो गई, बट डेटा कहाँ से आएगा? डेटा क्या हम फाइल को डायरेक्टली पास कर दें? नहीं, बिल्कुल नहीं। डायरेक्ट आप सिर्फ जेसन पास कर सकते हो। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक बनाएंगे फॉर्म डेटा, एक वेरिएबल लेंगे डेटा और ऑब्जेक्ट होगा ये फॉर्म डेटा का। तो हम लोग फॉर्म डेटा डेटा, ठीक है, आप देख सकते हो provide a way to easily construct a set of key value pair representing form fields and their values which can be easily set their, uh, uh, send using the XML HTTP request dot send. तो की वैल्यू पेयर बेसिकली हम लोग यहाँ पे एक फॉर्म डेटा बना रहे हैं जिसके अंदर हम की वैल्यू पेयर का डेटा रख सकते हैं, ठीक है। एंड हम लोग रखेंगे कैसे, हम रखेंगे डेटा डॉट अपेंड, और अपेंड में हमें की यूज़ करनी वही जो हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ कर रखी है, ठीक है, यूज़र इमेज। तो हम यहाँ लिखेंगे user image and then value में अपनी फाइल यहाँ पास कर दिए, बस आपको इतना काम करना था, ठीक है। एंड हम यहाँ पे ऑब्वियस बात axios रिस्पॉन्स रिटर्न करना है तो हम लिखेंगे then, and हम यहाँ पे लिखेंगे डेटा या रिस्पॉन्स ले लो कुछ भी, ठीक है। तो सक्सेस हैंडलर से हम लोग यहाँ से रिटर्न कर देंगे रिस्पॉन्स डॉट डेटा, ठीक है, डेटा axios रिस्पॉन्स सेव कर देंगे, ठीक है। ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, अगर फाइल में नल है तो हम क्या करेंगे, फिर हम लोग रिक्वेस्ट नहीं भेजेंगे, तो हम लिखेंगे if file is double equal to null, by chance हो सकता है फाइल की वैल्यू नल हो तो उस केस में हम रिटर्न कर देंगे, फर्जी रिक्वेस्ट नहीं भेजेंगे, ठीक है। तो ये हो गई बात हमारी सर्विस की। अब इस मेथड को हमें यहाँ पे कॉल करना है, लेकिन कॉल कहाँ करेंगे, ऑब्वियसली बात जब हम सेव चेंजेस पे क्लिक कर रहे हैं, सेव चेंजेस पे क्लिक कर रहे हैं, that means किस बटन पे क्लिक कर रहे हैं, हम्म, ये वाली बटन, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि जब हम लोग अपने project के अंदर यहाँ आएँ और फाइल चूज़ कर लें कोई, ठीक है, फाइल चूज़ कर लें और हम सेव चेंजेस पे क्लिक करें तो ये फील्ड जो अपडेट हो रही है उसके साथ साथ हमारी इमेज भी अपलोड हो, अपडेट हो जाए। तो हम वही काम करेंगे, हम आ जाएंगे, आ, कौन सा हम लोग कॉल कर रहे हैं, अपडेट यूज़र डेटा, ये वाला मेथड। तो हम थोड़ी देर के लिए इसको मिनिमाइज कर देते हैं एंड यहाँ कमेंट लगाना भूल गए तो हम लिख देते हैं update user data by calling एपीआई, ठीक है। इसको ओपन करते हैं एंड, uh, इसको भी बंद कर दो यार, ठीक है। इसको ओपन करते हैं यहाँ पे एंड जब हमारे यूज़र की डिटेल अपडेट हो जा रही है तो एक्चुअली हमारा ये वाला फंक्शन चल रहा है। तो जैसे ही हमारी यूज़र डिटेल अपलोड हो जाएंगी, अपडेट हो जाएंगे, तो हम क्लोज नहीं करेंगे, हम यहाँ पे कॉल कर लेंगे, अपडेट कर लेंगे कि भैया अपडेट कर दो, अपडेट इमेज, एक एपीआई और कॉल कर लो इमेज को अपलोड करने के लिए। इसको हम दूसरे तरीके से कर सकते हैं, इमेज और जेसन दोनों के साथ में भी सर्वर पे ऐसा बना सकते हैं, बट सर्वर में अलग अलग एपीआई हैं तो हम यहाँ पे अलग अलग एपीआई ही कॉल करेंगे, ठीक है। एक एपीआई एक्स्ट्रा कॉल करेंगे, चलो बढ़िया चीज़ है। तो हम यहाँ पे अब कॉल करेंगे अपडेट प्रोफाइल या यूज़र प्रोफाइल पिक्चर एंड हमें दो चीज़ पास करनी तो फाइल, तो हम यहाँ पे फाइल पास करेंगे image dot file and user ID हमें मिलेगी user dot user dot user ID, ठीक है। एंड then हम यहाँ पे बिल्कुल देन यूज़ कर सकते हैं, सॉरी देन, एंड हमें यहाँ मिल जाएगा डेटा, ठीक है। अब, uh, आई थिंक डेटा में हम लोग क्या रिटर्न कर रहे हैं, जो हमारा रिस्पॉन्स है इसका 200 कोड ओके मिल रहा है, इमेज का नाम मिल जा रहा है एंड, uh, इमेज नेम मिल जा रहा है, मैसेज मिल जा रहा है, ये चीज़ मिल रहा है, सक्सेस ट्रू मिल रहा है, ठीक है। तो उस सक्सेस ट्रू का भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, अगर डेटा मिल गया तो सक्सेस ट्रू यूज़ कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे सिंपली कंसोल डॉट लॉग कर देंगे डेटा को एंड यहाँ पे एक टोस्ट दिखाएंगे, टोस्ट दिखाएंगे सक्सेस का, एंड सक्सेस में आप यूज़ कर सकते हो बिल्कुल डेटा डॉट सक्सेस या message, data dot message use कर सकते हैं, मैसेज यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह हम यहाँ पे हैंडल करेंगे कैच एंड एरर अगर आ गई बाय चांस तो हम यहाँ पे लॉग तो करना ही करना है, एंड लॉग जब करेंगे तो हम लोग एरर को लॉग करेंगे एंड साथ ही साथ में हम यहाँ पे टोस्ट डॉट एरर यूज़ करेंगे, image not uploaded, image not uploaded, ठीक है, इमेज नॉट अपलोडेड, या फिर डिपेंडिंग ऑन सर्वर से क्या रिस्पॉन्स आ रहा है उस हिसाब से हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आई थिंक हम लोगों ने हल्का सा गड़बड़ कर दिया, ये वाला ब्रैकेट यहाँ बंद होगा, ठीक है। एक चीज़ और कर देते हैं हम लोग, अब हम लोग को जो लोडर है वो तभी क्लोज करना है जब, तो फाइनली हटा देते हैं, ठीक है, हम फाइनली हटा देते हैं। अगर बाय चांस अपडेट यूज़र की इन्फॉर्मेशन ही अपडेट होने में दिक्कत आ जाए तो लोडर को क्लोज करने की कोई दिक्कत वाली बात नहीं, और अगर यूज़र की इन्फॉर्मेशन अपडेट हो चुकी है तो प्रोफाइल पिक्चर अपडेट हो गई तब तो लोडर को हम लोग क्लोज कर देंगे, ठीक है, ठीक है। और अगर एरर आ गई तब भी हम लोडर को क्लोज कर देंगे, मतलब इन दोनों केस में फाइनली हम लोग आ सकते हैं यहाँ पे, इस, इसमें हम लोग फाइनली यूज़ कर सकते हैं, फाइनली एंड फाइनली में हम लोडर को क्लोज कर सकते हैं, ठीक है, आई थिंक डन है। एंड साथ ही साथ में जब सक्सेस हो जाएगा, ये चीज़ चल जाएगी, तब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग हैंडल क्लोज कॉल कर लेंगे तो हमारा क्लोज हो जाएगा मॉडल। तो इसका मतलब जब हमारी यूज़र की इन्फॉर्मेशन अपडेट हो जाएगी, देन प्रोफाइल पिक्चर अपडेट हो जाएगी, तो हमारा मॉडल क्लोज होगा, अदरवाइज हमारा मॉडल क्लोज नहीं होने वाला। चलो भाई, आई थिंक सब चीज़ सही है। तो सिंपली मैंने यहाँ पे दो एपीआई कॉल की। सबसे पहले एपीआई कॉल की थी यूज़र की इन्फॉर्मेशन को अपडेट करने के लिए, दूसरी एपीआई कॉल की हमने यूज़र की प्रोफाइल पिक्चर को अपडेट करने के लिए। आ जाते हैं एंड लेट्स ट्राई, हम लोग रिफ्रेश कर लेते हैं, ठीक है। एंड सचिन तेंदुलकर की, एक्चुअल सचिन तेंदुलकर की फोटो अपलोड करते हैं, डेस्कटॉप पे आते हैं एंड यहाँ पे हमारे पास फोटो है, ये रही फोटो, एंड सेव करते हैं। ओके, तो profile photo I think update हो चुकी है, एक बार रिफ्रेश करेंगे। हाँ बिल्कुल प्रोफाइल फोटो अपडेट हो चुकी है, आप देख सकते हो, बार बार रिफ्रेश करिए, डेटा अपडेट हो चुका है, सर्वर पे डेटा अपडेट अपडेट हो चुका है, लेकिन अभी हमारा डेटा यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। अब रिफ्लेक्ट इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि ये यूआरएल नहीं चेंज हो रहा है, ये यूआरएल नहीं चेंज हो रहा है। अगर मैं फिर से अपडेट करके दिखाऊँ, ये यूआरएल बिल्कुल भी नहीं चेंज हो रहा है। अगर हम यहाँ पे ये लोगो डाल दूँ, सेव कर दूँ, तो इमेज तो अपडेट हो गई, तो ये लोगो, ये यूआरएल नहीं चेंज हो रहा। अगर यूआरएल चेंज होता तो हमारा काम बन जाता। मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखिए, ये देखिए यूआरएल नहीं चेंज हो रहा है, इसीलिए प्रोफाइल ये ये हमारा जो व्यू है उसका व्यू नहीं दिख रहा है। तो इसको हम लोग रेक्टिफाई कैसे करते हैं, कर सकते हैं। रेक्टिफाई करने के लिए हम लोग इमेज दिखा कहाँ रहे हैं, इमेज दिखा रहे हैं आई थिंक हम लोग प्रोफाइल व्यू में, कंपोनेंट के अंदर, यूजर्स के अंदर प्रोफाइल व्यू, यहाँ पे इमेज को हम लोग दिखा रहे हैं। बस हमें कुछ नहीं करना, हम लोग यहाँ पे बेस यूआरएल, उसके बाद आईडी थी ना, ये यूआरएल बन रहा था, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ एडिशन कर देंगे, एडिशन में लिखेंगे क्वेश्चन मार्क एंड साथ ही साथ में हम प्लस कर देंगे यहाँ एक नई डेट, क्योंकि हर बार डेट की वैल्यू चेंज होगी ना, तो न्यू डेट साथ में गेट टाइम, तो मिली सेकंड्स में हम लोगों ने टाइम अपडेट कर दिया, तो जितनी बार भी टाइम चेंज होगा ये यूआरएल चेंज हो जाएगा, ठीक है। आप देखिएगा, तो हम लोग यहाँ पे आते हैं, आ जाते हैं एंड अगेन फोटो सचिन की यूज़ करते हैं, आ जाते हैं, सेव चेंज करते हैं परफेक्टली। आप देख सकते हो यहाँ पे फोटो अपलोड हो गया और हमारा काम हो चुका है। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आते हैं एंड अगेन हम लोग दूसरी फ़ोटो यूज़ करते हैं कोई, लेट सपोज मैं अपनी फ़ोटो को यूज़ करने वाला हूँ, ये वाली, ऐसे इमेज दिखेगी, सेव कर लेते हैं, परफेक्ट, अपडेट करेंगे, आप देख सकते हो, ठीक है। तो हमारी फ़ोटो अपडेट हो चुकी है। अगर हम लॉग आउट कर दें, इवन रिफ्रेश कर लें पेज, इवन हम लोग फिर से लॉग इन कर लें जी मेल डॉट कॉम एंड यहाँ पे ए बी सी लॉग इन कर लेते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं, अपडेट पे चलते हैं। अपडेट पे जाने की ज़रूरत नहीं, आपको यहीं पे दिख रहा होगा, ठीक है। बाकी आप कुछ भी अपडेट कर सकते हो, जैसे यहाँ पे आए एंड बिल्कुल आपको ये फ़ोटो नहीं लगाना, आपको दूसरी फ़ोटो लगाना, तो आप डेस्कटॉप पे आ जाइए। फ़ोटो की साइज़ को अभी हम लोग नहीं ऑप्टिमाइज़ कर रहे हैं, फ़ोटो चेंज कर लिया, नाम में सचिन रमेश तेंदुलकर रख लिया हमने, ईमेल आईडी चेंज नहीं कर सकते, पासवर्ड में भी आपने चेंज कर लिया। यहाँ पे लिख दिया I am a god of cricket India, India spelling सही कर लिया, मेंस, ठीक है, एंड सेव कर दिया। तो हमारी यूज़र डिटेल भी अपडेट हो गई और साथ ही साथ इमेज इज अपलोडेड सक्सेसफुली, तो हमारी इमेज भी अपलोड हो चुकी, ठीक है, ये देख लो।
परफेक्ट, ठीक है। उसी हिसाब से हम लोग एरर को भी हैंडल कर सकते हैं, बट अभी हम लोगों ने एरर को इतने प्रॉपरली नहीं हैंडल किया, बट आई थिंक आप समझ गए कि एरर को कैसे हम लोग हैंडल कर रहे हैं। एंड इवन हम रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे अपलोड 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 हो चुकी है। अगर हम दूसरे अकाउंट से लॉगिन करते हैं, Arjun at the rate Gmail dot com A B C login कर लेते हैं, इमेज के अंदर आते हैं तो इसकी इमेज, इनकी इमेज ही दूसरी है, बात समझ में, क्योंकि यहाँ पे दूसरी इमेज यूज़ करते हैं, यहाँ पे जाते हैं दूसरी इमेज पे आ जाते हैं। लेट सपोज इन्होंने हमारी इमेज यूज़ कर ली एंड अपडेट कर देते हैं, ठीक है। आई थिंक अपडेट नहीं हुई और यहाँ पे अपडेट हमें करना पड़ा, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, एक बार हम लोग फिर से देखते हैं यार, अपडेट पे चलते हैं, ठीक है। तो अगर बग होगा तो हम लोग सॉल्व कर लेंगे, कोई ऐसी बात नहीं, ठीक है, चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं यार। नहीं चलेगा तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम लोग सॉल्व कर लेंगे, बट चलेगा क्यों नहीं। ये देखिए परफेक्ट चल रहा है। इवन हम इसको ओपन करते हैं किसी दूसरे ब्राउज़र से, लेट सपोज ओपन करते हैं हम लोग गूगल क्रोम से, ठीक है। यहाँ आ जाते हैं local host colon three thousand, login पे जाते हैं एंड यहाँ पे हम लोग करते हैं Arjun at the rate Gmail dot com, Gmail Gmail dot com A B C. ये देखिए परफेक्ट, यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई। ये देखिए परफेक्ट ही चेंज हो रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। रिफ्रेश कर लीजिए, ये देखिए, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आ गया। अब हम यहाँ पे फ़ोटो के साथ साथ आ, नाम भी अपलोड कर सकते हैं, आप चेंज कर सकते हैं, मैसेज तो चेंज ही कर सकते हैं, बस जो चेंजेबल है उसको हम लोग चेंज कर सकते हैं, जो चेंजेबल नहीं उसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो अगर आपने यहाँ पे हम्म, आपने यहाँ पे ब्लैंक पास कर दिया तो यूज़र की डिटेल अपलोड हो रही है और ये नॉट अपलोडेड आ रहा है, तो इसको हम लोग थोड़ा रेक्टिफाई कर लेते हैं और हम साथ ही साथ में क्लियर भी लगा देते हैं, यहाँ क्लियर बटन लगा देते हैं, ठीक है, आ जाते हैं, ठीक है। अगर बाई चांस आपने चेंज कर दिया, नहीं चेंज किया इमेज एंड देन अपडेट कर दिया, तो हम क्या करेंगे, इमेज को हम फिर हम एपीआई कॉल करेंगे नहीं। प्रोफाइल में आते हैं, ये देखिए हम लोग एपीआई कॉल कर रहे थे ना, ठीक है। API call means what, API call means आप देखो हम लोग प्रोफाइल इमेज डायरेक्ट लॉक कर दे रहे हैं, यूजर डिटेल अपलोड हुई, तो हम कहेंगे इफ अगर इमेज डॉट फाइल में अगर नल है तो एपीआई कॉल करने की क्या ही ज़रूरत है भाई, फर्जी इमेज में तो कुछ है ही नहीं, तो हम यहाँ पर रिटर्न कर देंगे सिंपल। अभी क्या होगा कि आप यहाँ पे आए, आपने इमेज में कुछ छेड़छाड़ नहीं की, सेव कर दिया, तो सिर्फ यूज़र की इन्फॉर्मेशन अपडेट होगी, और अगर आपने छेड़छाड़ की है इन दैट केस फिर हमारी इमेज अपलोड होगी, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे एक चीज़ एक चीज़ हमें और ध्यान देना होगा, ध्यान ये देगा, ध्यान ये देना होगा कि अगर ये नहीं चल रहा है, अगर ये नहीं चल रहा है, नल है, तब भी हम लोग क्या कर देते हैं, सेट लोडिंग को फॉल्स कर देते हैं। सक्सेस तो हुआ है ना, ठीक है, सो आ जाते हैं वापस यहाँ पे एंड then perfect. तो यूज़र डिटेल अपडेट हो जाइए, अपडेट हो गई, देख सकते हो। क्लोज़ करना है तो आप क्लोज़ भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फंक्शन से तो दोबारा कॉल करने हैं यार, फंक्शन तो आपने बना ही के रख दिया। ठीक है, ये देखिए, ये देखिए, और अगर आपने अपडेट कर रखा है, कर दिया तो अपडेट के साथ कॉल हो जाएगा। ठीक है, अब आपकी मर्जी आपको कैसे यूज़ करना है। ओके, सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, मज़ा आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो हम लोग क्या करते हैं, बस हम लोग यहाँ पे क्लियर बटन बना लेते हैं जिससे हम लोग इस इमेज को क्लियर भी कर पाएँ। हो सकता है कि आपने गलती से चूज़ कर लिया और देन आप उसको अपडेट नहीं करना चाह रहे हो, तो आप उसको क्लियर कर लो, इमेज को क्लियर कर दो तो इमेज अपडेट नहीं होगी। ओके, सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए आप अपने ध्यान रखिए, बाय बाय।